दोस्तों, एक सुंदर सा घर हर एक इंसान की सपना होती है और बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद हमारा घर बन भी जाता है, लेकिन कुछ साल बाद हमारा घर की छत देखने में खराब लगता है और लीकेज जैसे समस्या देखने को मिल जाता है। फिर छत को वाटर प्रूफिंग किया जाता है और दोस्तों वाटर प्रूफिंग का बहुत ही ज़्यादा खर्चा होता है। और इसीलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में व्हाइट सीमेंट और डॉक्टर फिक्सिट की मिक्सचर से एक बेहतरीन सा वाटर प्रूफिंग करके आप सभी को दिखाया जाएगा और इसका कॉस्ट या खर्चा बहुत ही ज़्यादा कम होती है। और ख़ास करके दोस्तों साउथ में जैसे कि केरल, तमिल, कर्नाटका, चेन्नई, इन जगह में इस तरह की वाटरप्रूफिंग लगभग सभी घर में किया जाता है। यकीन मानिए दोस्तों, अगर आप आज इस वीडियो पूरा देख लिया तो एक बेहतरीन सा वाटरप्रूफिंग आप घर में आराम से कर सकता है बिना किसी पेंटर से, क्योंकि दोस्तों ये प्रोसेस फॉलो करना बहुत ही ज़्यादा आसान है। सबसे पहले दोस्तों आपका घर का छत कितना स्क्वायर फीट है आपको माप लेना है, क्योंकि दोस्तों एक 50 किलो व्हाइट सीमेंट में आपका 700 से 800 स्क्वायर फीट छत पूरा कवर होती है और 50 किलो जेके या बिरला व्हाइट सीमेंट का बाजारी मूल्य होता है लगभग दोस्तों 900 रुपया। अब दोस्तों बात करेंगे डॉक्टर फिक्सिट की, तो dr fixit super latex 302 एक लीटर डॉक्टर फिक्सिट से आपका 10 किलो व्हाइट सीमेंट मिक्स करना होगा, यानी कि दोस्तों 50 किलो व्हाइट सीमेंट के साथ 5 लीटर डॉक्टर फिक्सिट मिक्स करना होगा। और दोस्तों 5 लीटर डॉक्टर फिक्सिट 302 का प्राइस है लगभग दोस्तों 1500 रुपया। और दोस्तों आप इसके साथ डीडीएल का फेविकॉल भी मिक्स कर सकता है या फिर नहीं भी कर सकता है, आपकी मर्जी। अब दोस्तों सबसे पहले जिस भी स्लैब का आप वाटर प्रूफिंग करना चाहता है उस स्लैब को अच्छे से क्लीन करना है, जितने सारे दाग धब्बे सबको अच्छे से क्लीन करना है। और इसके लिए आप तार ब्रश का भी यूज कर सकता है। और दोस्तों पूरा स्लैब क्लीन करने के बाद स्लैब में तराई करके पूरा स्लैब भिगो दे। इसी तरह से स्लैब को वाटर प्रूफिंग से पहले रेडी कर ले दोस्तों, अच्छे से क्लीन करके। अब आता है दोस्तों व्हाइट सीमेंट मिक्सिंग के बारे। सबसे पहले दोस्तों बाल्टी में 4 लीटर पानी डाले और 4 लीटर पानी में आपका 5 किलो व्हाइट सीमेंट डाले और 5 किलो व्हाइट सीमेंट में आप आधा लीटर डॉक्टर फिक्सिट डाले। इस तरह से दोस्तों आपका घोल बिल्कुल रेडी हो जाएगा। और दोस्तों अगर वाटर प्रूफिंग करते समय स्लैब का टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा और धूप भी है तो आप दोस्तों थोड़ा पानी और मिक्स कर सकता है। और मिक्स हो जाने के बाद 10 मिनट सीमेंट की घोल को रख देना है ताकि व्हाइट सीमेंट और डॉक्टर फिक्सिट का मिश्रण से पूरा पॉलीमर बेस सही तरह से मिक्स हो सके। अब दोस्तों आपको वाटर प्रूफिंग शुरू करना है। याद रखना दोस्तों फास्ट कोट आपको हॉरिजॉन्टल मोड पर अप्लाई करना है। और दोस्तों वाटर प्रूफ करते समय अगर छत बहुत ही ज़्यादा सूख चुकी है तो छत में फिर से थोड़ा पानी डाल के भिगो देना है। और इसी तरह से दोस्तों आपको फास्ट कोट का अप्लाई करना है। दोस्तों आपकी छत में अच्छे से ब्रश चलाना है ताकि दोस्तों पूरा छत में वाटर प्रूफिंग हो और कहीं में भी बिल्कुल छूटना नहीं चाहिए। और दोस्तों ब्रश चलाते समय अगर सीमेंट का घोल थोड़ा गाढ़ा हो चुका है तो दोस्तों थोड़ा पानी और डाल के पतला करना चाहिए। और इसी स्टेप से आपको फर्स्ट कोट अप्लाई करना है हॉरिजॉन्टल मोड पर। अब दोस्तों समझने वाली बात यह है, फर्स्ट कोट के बाद आपको आफ्टर 24 आवर्स यानी कि दोस्तों 24 घंटा बीत जाने के बाद में आपको सेकेंड कोट का अप्लाई करना है। और फिर से आपको फर्स्ट कोट किया छत को अच्छे से क्यूरिंग करना है, पूरा स्लैब भिगो देना है। और दोस्तों सेम प्रोसेस फर्स्ट कोट हमने जिस तरह से व्हाइट सीमेंट और डॉक्टर फिक्सिट मिक्स किया था, सेकेंड कोट का मिक्सिंग हमें इसी तरह से करना होगा। और सेकेंड कोट हमें वर्टिकल मोड पर अप्लाई करना होगा, क्योंकि दोस्तों फर्स्ट कोट हमने हॉरिजॉन्टल मोड में अप्लाई किया था, इसीलिए सेकेंड कोट हमें वर्टिकल मोड पर अप्लाई कर लेना है। और इस तरह से आपका छत सुंदर दिखेगा और waterproofing भी हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों doctor Fixit super latex 302 waterproofing में यूज होता है। यकीन मानिए दोस्तों, आज अगर आप इन स्टेप्स इस तरह से अपने घर के छतों में waterproofing करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और दोस्तों वीडियो को अच्छे लगे तो एक लाइक के साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और दोस्तों इस waterproofing से जुड़ी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमारी कमेंट बॉक्स पर जरूर कमेंट करना। आपके दोस्तों हर सवाल का जवाब हम कमेंट पर जरूर देंगे। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।